Hello everyone, welcome to my YouTube channel Medz Rights. तो आज MP state की अलॉटमेंट लिस्ट डिक्लेयर होने वाली है। साथ ही डीएमई की वेबसाइट पर एक रिसेंट नोटिफिकेशन शो हुआ है ऑनलाइन फ़ी पेमेंट को लेकर। इस नोटिफिकेशन में डीएमई ने एक मैनुअल जारी किया है जो आपकी हेल्प ऑनलाइन फ़ी पेमेंट में करने वाला है। ये ऑनलाइन फ़ी पेमेंट आपको तब करनी है जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा उसके बाद। तो सबसे पहले आप D M E dot M P online dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाएं। उसके बाद अपना रोल नंबर, पासवर्ड एंटर करना है। इसके बाद कैप्चा एंटर करें एंड सबमिट इट. इसके बाद आप अपने प्रोफाइल में इंस्टीट्यूट फ़ी पेमेंट के ऑप्शन पर जाएंगे। यहाँ आपको उस इंस्टीट्यूट की जितनी फ़ी आपको पे करनी है वो शो होगी। ये देखने के बाद आप प्रोसीड फॉर ऑनलाइन पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। वेरियस पेमेंट ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। आप debit card, credit card, net banking से भी पे कर सकते हैं। यदि आप एसबीआई यूजर नहीं हैं तो N E F T R T G S के माध्यम से पे कर सकते हैं। So click on N E F T R T G S. इसके बाद आपकी स्क्रीन पर अमाउंट शो होगा, सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद रेफरेंस नंबर शो होगा जो आपको अपने पास नोट नोट डाउन करके रख लेना है क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर सेकंड ऑप्शन है इंटरनेट बैंकिंग। तो आप एसबीआई यूजर हैं तो इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई भी वन ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद सबमिट कर दें। इसके बाद कुछ निर्देश शो होगा, उसे ध्यान से पढ़ें, then click on confirm. Again आपकी स्क्रीन पर पेमेंट डिटेल शो होंगी, फिर से कंफर्म करें। ऐसा करने के बाद आपकी पेमेंट हो जाएगी। रिसिप्ट के प्रिंट आउट को डाउनलोड कर आप अपने पास रख लें। आई होप इस वीडियो के माध्यम से आपकी हेल्प हुई होगी। फिर भी अगर आप कुछ पॉइंट्स जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।